हेलो एवरीवन, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और उतने ही अच्छे तरीकों से आप सभी लोगों की पढ़ाई चल रही होगी। तो इस वीडियो में हम देखने वाले क्या भाई क्लास ट्वेल्थ सब्जेक्ट हिंदी की प्रैक्टिस पेपर सेट बी को। I think आप लोगों ने सेट ए को देख रखे होंगे, प्रिपेयर कर रखे होंगे, तो सेट बी आपकी पढ़ाई के बेहतर बनाने के लिए हम ले आए हैं। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, अंत तक देखना और चीज़ों को जो है समझते हुए चलना, ठीक है। इसमें से भाई आप प्रैक्टिस करके जरूर देख लेना, क्योंकि वीडियो देख लेने मात्र से आपकी जो प्रिपरेशन है वो ठीक नहीं हो जाएगी, मीन्स उसमें इंप्रूवमेंट तो होगा नहीं। इसलिए आप जो भी क्वेश्चंस बताया जा रहा है उसको एटलीस्ट प्रैक्टिस जरूर कर लेंगे। जैसे कि आपको पता है अपठित गद्यांश आना ही है एग्जाम में, तो भाई जो अपठित गद्यांश यहाँ पर दिखाया जा रहा है उसको अच्छे से पढ़ लो, ठीक है, पूरी चीजों को अच्छे से पढ़ लो। यहाँ पर जो अपठित गद्यांश मैं दिखाया हूं उसको एक बार अच्छे से रीडिंग कर लो। उसके बाद यहाँ पर जो क्वेश्चंस है इन क्वेश्चंस के आंसर्स देने की कोशिश कर लो, ठीक है। जैसे कि प्रकृति के संबंध में कवि और वैज्ञानिक में क्या अंतर है, प्रकृति को कवि क्या बोलते हैं और वैज्ञानिक क्या बोलते हैं उसको लिखना है। फिर कवि की कविता प्रत्यक्ष व आत्म अवलोकन करती है कैसे, उस चीजों को समझाना है। फिर प्रकृति की उपासना करने वाले कौन है आपको इसमें मिल जाएगा। फिर उसी तरीके से सूर्य व चंद्रमा के प्रति वैज्ञानिक का क्या दृष्टिकोण है उसको करना है। फिर वैज्ञानिक प्रमाण किस प्र-, प्रकार प्रस्तुत करते हैं इस प्रकार। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोल रहे हैं, समाज जी सामासिक शब्द बनाइए सूर्य और चंद्रमा का, ठीक है, और इसकी उचित से संग। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। तो मैं तो नहीं बोलूंगा कि यही क्वेश्चंस आएगा, बट रिलेटेड क्वेश्चंस में भी यही क्वेश्चंस आ सकता है, ठीक है। तो चीजों को आपको समझना है और प्रिपेयर करते हुए चलना। फिर अपठित काव्यांश आएगा भाई, ये आपको पता है, तो अपठित काव्यांश को भी बहुत अच्छे से आपको प्रिपेयर करते हुए चलना है ताकि आप कर सको, क्योंकि इतनी सारी अपठित काव्यांश है। तो हम भाई एटलीस्ट ये मॉडल पेपर का, प्रीवियस ईयर पेपर का ये, ये करते चलो, पीवाईक्यू करते चलो, मॉडल पेपर करते चलो दोनों का, और ये प्रैक्टिस सेट करते चलो, फिर आपकी तैयारी पूरी हो जाती है, ठीक है। तो फिर आपको ये कर लेना है। फिर नीचे जो चार क्वेश्चंस हैं उसकी आंसर्स आपको देख के आना है एग्जाम में, ठीक है। तो प्रिपेयर रहेगा तभी बेटर कर पाओगे, इसलिए इन चीजों को करते चलो। फिर खंड ख की बात करें तो खंड ख में प्रश्न तीसरा, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर लगभग दो सौ शब्दों में निबंध लिखना है। तो भाई कहीं ना कहीं इनमें आपको चीजों को समझना पड़ेगा, इस तरीके से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं भाई, ठीक है। तो आपको वैसे भी हिंदी है तो हिंदी में हेडिंग वगैरह प्रिपेयर रहेगा, तो आराम से किसी एक टॉपिक पर आपको बिल्कुल भी छोड़ के नहीं आना, प्रिपेयर नहीं करे रहोगे तब भी उसमें रिलेटेड कुछ ना कुछ लिख के आओगे एग्जाम में, ठीक है। फिर उसमें क्या आएगा भाई आपका पत्र में, पत्र में जैसे कि दैनिक समाचार पत्र से संबंधित एक क्वेश्चन तो पूछे ही जाना है, ठीक है। जैसे कि इसमें आ, समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखना है जिसमें जगह जगह आवारा घूमने वाले पशुओं की समस्या की ओर जनता और संबंध अधिकारियों का ध्यान खींचा गया हो। फिर मुख्य कार्यपालन अधिकारी अभियंता रायपुर को बिजली समस्या के संबंध में शिकायत पत्र लिखना है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आता ही है, शिकायत पत्र मान के चलो आपको पूछे जाएंगे, तो बस इसमें भी लिखने की तरीका आपको आना चाहिए, ठीक। फिर अगला देखते हैं भाई और किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखना है, पत्रकारिता से आप क्या समझते हैं, जनसंचार के दो कार्य बताना है, उसी तरह संपादन का अर्थ बताना है, फिर कूटीकरण एवं एनकोडिंग से क्या तात्पर्य। तो इसी तरह रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपका क्वेश्चंस आएगा भी तो लगभग इसी से आसपास के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है, अगर वेरिएशन होती है तो, ठीक। फिर आ, कविता में बीम और छंद का क्या महत्व होती है एक्चुअल में, उसको बताना है। फिर नाटक और कहानी में तीन प्रमुख अंतर लिखना है कि नाटक और कहानी में क्या अंतर होती है उसको बताना है आपको। फिर प्रश्न क्रमांक सातवां, त्योहारों के नाम पर अपव्यय विषय पर फीचर लिखना है, तो फीचर और आलेख लिखना, ये क्वेश्चंस तो आना ही है, हालांकि ये टॉपिक थोड़ा थोड़ा बदलते जाएगा, ठीक है। तो आप भाई जो भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको तो करना पड़ेगा ही आपको, ठीक है। बढ़ते बाल अपराध जैसे कि है तो इसको आप कर लो, क्लियर। फिर ग ग की बात करें तो ये आपका बुक से आना है, तो देखो निम्नलिखित काव्यांश पर आधारित प्रश्नों को उत्तर देना है, जिसके यहाँ पर काव्यांश दिया है चार लाइन का, इस काव्यांश को पढ़ लेना है पूरी अच्छी तरीके से। फिर नीचे जो क्वेश्चंस इस तरीके से दिए फोर मार्क्स, फोर क्वेश्चंस, ठीक है। काव्यांश में कवि और कविता का नाम बताना है, हनुमान ने भारत से क्या कहकर चलने की आज्ञा मांगी, और काव्यांश के आधार पर भारत के व्यक्तित्व की विशेषता बताना है कि वो कैसे थे। फिर हनुमान ने भारत के गुणों की सराहना किस तरह से की, इसको आपको करना है। क्लियर है, तो इसको कर ही लेना। फिर हमारे प्रश्न क्रमांक नाइन पर चलते हैं हम लोग, इसमें भी क्या है काव्यांश है फिर से, तो इस काव्यांश को भी आपको अच्छे से करना है प्रिपेयर, बहुत अच्छे से पढ़ लेना है। फिर नीचे जो क्वेश्चन इस तरीके से दिया हो, जैसे कि काव्यांश के भाव पक्ष का सौंदर्य स्पष्ट करना है कि इस काव्यांश के माध्यम में क्या भाव को, मतलब क्या चीज को बताना चाहते हैं, उन चीजों को बताना है। फिर प्रस्तुत काव्यांश के शिल्पगत सौंदर्य पर, इसको एक भाव पक्ष सौंदर्य और दूसरा क्या है शिल्पगत सौंदर्य को आपको एक्सप्लेन करना होगा। क्लियर। फिर प्रश्न क्रमांक दसवां की बात करें तो दसवां में इस तरीके से बोला गया कि रस का अक्षय पात्र से कवि ने रचना कर्म की किन विशेषताओं को इंगित किया है, इसको बताना है। फिर दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता का प्रतिपाद्य स्पष्ट करना है। प्रश्न क्रमांक ग्यारहवां की बात करें तो निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर देखो, वही पूरा गद्यांश गद्यांश ही आ रहा है आपको। यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ की अगर बात करें तो एक स्मार्ट स्टडी करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि बुक से मिनिमम पोर्शंस पूछे जाएंगे, जबकि मैक्सिमम चीज़ें जो आप यूं ही कर सकते हो। बस चीज़ों को आपको एग्जाम हॉल में जल्दबाजी ना करने के बजाय आपको टाइम देना पड़ेगा।
जो भी अपठित गद्यांश है उसको दो बार तीन बार पढ़ो, उसके बाद आप क्वेश्चंस को देखो, उसके बाद फिर अगर जरूरत पड़ती है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस तो देन एक बार फिर से रीड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो बस ये चीज़ें आपको करते चलना। फिर देखो यहाँ पर तरुणों के लिए रोग और मृत्यु दोनों सुखद क्यों होते हैं? लेखक के अनुसार तरुणों के जीवन का परम लक्ष्य क्या होता है, तरुणों को क्या मनमोहक लगता है और क्यों लगता है, ये बस आपको एक्सप्लेन करके आना, ठीक। फिर बारह की बात करें, प्रश्न क्रमांक बारह, तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना। इसमें क्या बोल रहा है, सीरीज के फुल पार्ट के लेखक का क्या नाम है, भीमराव अंबेडकर के मत में दासता की व्यापक परिभाषा क्या है, आदर्श समाज की स्थापना में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचारों की सार्थकता पर अपने विचार लिखना है। गहरी फूटी बैल प्यासा, इंदर सेना की इस खेल गीत में बैलों की प्यासा रहने की बात क्यों मुखरित हुई है उसको बताना, ठीक है। तो रिलेटेड क्वेश्चंस आप जरूर कर लेंगे, इसको तो पढ़ के जाना ही है। फिर सिल्वर वेडिंग वाली क्वेश्चन है, जूझ कहानी, तो इसको तो आप पूरे आप देखो करो क्या, सिल्वर वेडिंग है जितने आपके पोर्शंस है बुक का है ना, उसको आप <coughs> सॉरी आपको करना क्या है सिंपल सा कि गूगल में जाना है और उसका एक छोटा सा सारांश समरी जो होती है ना वो वो ढूंढ लो भाई। गूगल में जाओगे तो उसकी सारांश मिल जाएगा किसी भी चैप्टर, जैसे सिल्वर वेडिंग उससे होगा क्या, क्योंकि अभी तो पूरे चैप्टर्स को आप पढ़ नहीं सकते, तो अभी सारांश को आराम से पढ़ोगे तो वो बता देंगे कि उस कहानी में एक्चुअल में हुआ क्या क्या है। तो आप सारांश जरूर पढ़ के रखो ताकि आपको आंसर्स लिखने में आसानी हो कि कैस किस तरीके से लिख सकते हो, क्योंकि आपको रटना तो है नहीं, है ना, तो सारांश जरूर करो। फिर उसी तरह यशोधर बाबू की पत्नी के साथ ढल सकेन में सफल होती है, ढल सक ढलने में सफल होती है, लेकिन यशोधर बाबू असफल होते हैं, ऐसा क्यों, उसको करना है। अथवा इस तरीके से एन कौन थी वाला, फिर कविता के प्रति लगाव वाली क्वेश्चंस करना है। फिर नए नए कुएं स्नानागार और बेजोड़ निकासी व्यवस्था को देखते हुए लेखक पाठकों से प्रश्न पूछता है, क्या हम सिंधु घाटी सभ्यता को जल संस्कृति कह सकते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता वाले क्वेश्चंस, तो बस आपको जो बोला हूँ जैसे कि समरी पढ़ना है तो समरी जरूर पढ़ लेना, डेफिनेटली आपके एग्जाम में वो बहुत हेल्प होगा, ठीक है। तो भाई पहला एग्जाम है तो आपको बहुत अच्छा करके भी आना है, तो all the best for your exam, ठीक है।